Hello everyone, I am Anshu Agarwal और आज हम लोग CAT 2020 का LRDI सॉल्व करेंगे। इसमें स्लॉट 1 के पूरे सॉल्यूशंस में ले चुका हूँ। अब आज से हम लोग चालू करेंगे स्लॉट 2 के सॉल्यूशंस। इसमें आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 टू 4 सॉल्व करेंगे। उसके पहले मैं बता देता हूँ कि आपको हमारा कोई भी अगर कोर्स परचेस करना हो तो आप हमारी वेबसाइट www.catipmat.com पे जाके कोई भी कोर्स परचेस कर सकते हैं। प्लस अगर आपको बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चंस के बहुत इजी सॉल्यूशंस देखने या CAT के प्रीवियस ईयर, XAT, IFT, CMAT, SRCC, इन सब के आपको इजी सॉल्यूशंस देखने तो आपको हमारे चैनल पे सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा। तो आप हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट पे जाइएगा, ठीक है, प्लेलिस्ट में जाके आपको पूरे सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। CAT की अलग प्लेलिस्ट है, XAT की अलग है, IFT की अलग है, CMAT की अलग है, SRCC की अलग है, ठीक है। प्लस जो मेन चीज़ है, इस चैनल को अभी तक आप ब्रांड बना नहीं रहे हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हर वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर खूब कीजिए ताकि ये चैनल भी एक ब्रांड बन जाए और बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो पाए, ठीक है। आप हमसे हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सब पे आप जुड़ भी सकते हैं, है ना। डिस्क्रिप्शन पे सबकी लिंक दी हुई है, आप जहाँ पे चाहें वहाँ पे हमसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। अब चालू करते हैं ये क्वेश्चन, ठीक। क्वेश्चन नंबर 1 टू 4 ध्यान से आप समझिएगा। ये टाइप के क्वेश्चन नॉर्मली मैं पहले से ही बता देता हूँ। दरअसल सॉल्यूशन लेने के साथ साथ मैं एक चीज़ और बताता हूँ कि एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चन करने चाहिए, किस टाइप के नहीं करने चाहिए। तो ये जो क्वेश्चन नंबर 1 टू 4 है, देखना इसमें हर क्वेश्चन में अलग कंडीशन है, मतलब हर क्वेश्चन में हमें बार बार मेहनत करनी पड़ेगी। तो जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए उसको अवॉइड करना चाहिए। हाँ, आखिरी में अगर टाइम मिले तो इस टाइप के क्वेश्चन करना चाहिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, एक या दो क्वेश्चन तो बहुत ईजी भी कई बार आ जाते हैं, लेकिन एक दो जबरन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट आ जाते हैं तो हमें खूब मेहनत करनी पड़ती है। खैर, इस क्वेश्चन को मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगा और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी इसमें मैं बता दूंगा जो आप ऑप्शन से अगर करते तो बहुत जल्दी कर लेते, ठीक है। तो शुरू करते हैं, ध्यान से क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। A shopping mall has a large basement parking lot with parking slots painted in it along a single row. Single row है, ध्यान रखना, जो काम काम की चीजें अंडरलाइन कर लेना, सिंगल रो है, ठीक है, हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है। आगे, These slots are quite narrow. A compact car can fit in a single slot, compact single slot में, but SUV, देखो compact car single slot में, SUV को दो स्लॉट लगेंगे, ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा। आगे, when a car arrives, the parking attendant guides the car to the first available slot from the beginning of the row into which the car can fit. Beginning से वो जहां भी कार फिट हो सकती है वहां पे फिट कर देगा अटेंडेंट जो भी है, ठीक है। आगे, for our purpose car are numbered according to the order in which they arrived at the lot. जिस नंबर से आई है उसी नंबर के कार को हम नंबर कर देंगे। For example, first car to arrive is given number 1, सेकंड को 2 and so on. This numbering does not indicate whether car is compact और एसयूवी। ये ध्यान रखना, does not indicate whether car is compact और एन एसयूवी, ये इंडिकेट नहीं होगा। ऐसे काम काम के पॉइंट को आप मार्क कर सकते हो। The configuration of the parking lot is a sequence of the car number in each slot. Each single vacant slot is represented by letter V. Vacant को वी से ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं, समझ में आ गया है ना। तो वी से रिप्रेजेंट करेंगे अगर कोई भी इनको वैकेंट दिख जाता है तो। यहाँ तक कोई दिक्कत? For instance suppose car number 1 through 5 arrive and park, where car 1, 3 and 5 are compact cars, 2 and 4 are SUVs, है ना। At this point the parking lot would be described by the sequence 1 2 3 4 5। देखो भले ही 2 और 4 एसयूवी थे, लेकिन 2 को 2 टाइम्स नहीं लिखा है ना, ऐसा लिख दिया। अब कार 2 एंड 5 वैकेंट हो गई, देखो 2 वैकेंट हो गई और 5 वैकेंट हो गई, ठीक है। तो 2 तो इसमें एसयूवी थी, तो देखो 2 एसयूवी थी तो 2 बार भी लिख दिया क्योंकि 2 स्लॉट खाली हो जाएँगे, है ना, 2 स्लॉट ये लिखा हुआ था, ठीक। 3 4, अब 4 तो 5 वैकेंट हो गई, वी लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि आगे के तो सभी खाली होंगे, इसलिए इन्होंने आगे भी लिखा नहीं है। If a compact car number 6 arrive sequence the followed by an SUV number 7, अब देखो 6 आएगी पहले, तो सबसे पहले यहाँ पे 1 के तुरंत बाद देखो 6 आ गया। अब 7 आई, 7 एसयूवी है तो यहाँ पे 2 वी चाहिए रहते, यहाँ पे नहीं आएगी, 7 आखिरी में चले जाएगी। ये इन्होंने पूरा ढंग से समझा दिया। अब आगे जब भी मैं क्वेश्चन भी करूँगा तब मैं आपको और अच्छे से समझा दूँगा, तो आपको एक एक चीज़ अच्छे से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो एक अच्छा सा कलर आज करते हैं, ठीक, शुरू करते हैं। देखो initially car number 1 2 3 4 arrive among which 1 and 4 SUV. अच्छा 1 और 4 एसयूवी है, तो मैं तो देखो 1 को 2 बार लिख देता हूँ, है ना, हम अपने सॉल्यूशन में 2 बार लिख दें, ये 2 स्लॉट घेर लिए उसने, इन्हें ले लिए, तो हम 1 को 2 टाइम्स लिख देते हैं, है ना। 2 3 कम्पैक्ट है तो 2 एक ही स्लॉट में जाएगा, 3 एक ही स्लॉट में, 4 भी एसयूवी था तो मैं 4 को 2 टाइम्स लिख देता हूँ, यहाँ तक लिख दिया। कार 1 देन लिव्स, एक चले गई तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वी वी, 2 वैकेंट हो गए, 2 3 4 4 आगे, followed by the car 5 compact car है एंड कार 6 एसयूवी। देखो पहले कार 5 आएगी तो 5 को तुरंत वो भर देगा, मैंने कहा था ना, ये मैंने नहीं कहा था, क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि जो अटेंडेंट रहेगा फर्स्ट स्लॉट जो भी अवेलेबल रहेगा स्टार्टिंग से, मान लो ऐसे आ रही है तो उसमें भर देगा, तो 5 वी 2 3 4 4 ये हो गया।
कार फाइव आई कॉम्पैक्ट, सिक्स एस यू वी है तो सिक्स कहाँ जाएगी आखिरी में, तो five V two three four, four के दो स्लॉट हैं, फिर सिक्स एस यू वी है तो टू टाइम सिक्स लिख देता हूँ। कार फोर अब गई, कार फोर गई तो क्या हो जाएगा, five V two three V V six six, four गई क्योंकि फोर एस यू वी थी। कार सेवन आई है ना, और कार एट आई, तो पहले सेवन आई तो देखो यहाँ पे नहीं आ सकती, तो फाइव वी रहने दो, टू थ्री, दो स्लॉट खाली है तो सेवन यहाँ पे लिख दो, then six six eight compact car है, एट देखो आई खाली है यहाँ पे लिख दो, तो five eight two three seven seven six six. At this moment which of the following number car is park next to car three? Car three के नेक्स्ट में कौन है? कार सेवन, ऑप्शन ए। तो फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। उम्मीद है समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो देखो हर क्वेश्चन में अलग सोचना है, इसलिए इस टाइप के क्वेश्चन को मैं अवॉइड करता हूँ। अब नॉर्मली एलआर में क्या होता है, जो डायरेक्शन पढ़ के एक बार हम बना लेते हैं पूरा, तो उससे क्वेश्चन फिर चार या छः जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे हम एक बार में सबके आंसर देते हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या है, हमें हर उसमें अलग-अलग सोचना पड़ेगा, ठीक है। चलो लेकिन सेकंड क्वेश्चन अब कर लेते हैं। अब हर क्वेश्चन एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है। कोई अच्छा सा कलर लेते हैं पेन का, मजा आए जिसमें लिख के, ये देखें क्या। Suppose eight cars have arrived of which two have left. आठ कार आई हैं और दो ने लेफ्ट कर दिया है, ठीक है। Also suppose that car four is a compact seven SUV. अच्छा फोर एक ही स्पेस लेगा, सेवन दो स्पेस लेगा, ठीक है। सेवन क्या है? एसयूवी है। Which of the following is a possible current configuration? अच्छा ऑप्शन पे मैंने कहा ना कई क्वेश्चन अगर मैं ऑप्शन से बताऊंगा तो काफी आसानी से बता दूंगा। अगर आप चारों ऑप्शन पे ध्यान दो तो कार वन आपको कहीं नहीं दिख रही, यानी कार वन गई होगी, टू थ्री हर ऑप्शन में दिख रहा है, फोर नहीं दिख रहा, फाइव सिक्स सेवन दिख रहा है, एट दिख रहा है, five six seven eight, five six seven eight, five six seven eight, five six seven eight, मतलब वन और फोर ये दो कार गई हैं। अब क्या बोल रहा है, पॉसिबल करंट कॉन्फ़िगरेशन। अब फोर तो कॉम्पैक्ट थी है ना, वो सेवन एसयूवी थी, ठीक है। अब वन का नहीं पता मुझे, तो देखो वन अगर एक भी होगी है ना, सेवन दो होगी तो चलो सेवन टू टाइम्स आ गए, वन और फोर ही गई है सिर्फ, तो या तो दोनों एसयूवी होती, यानी वन एसयूवी होगी या वन कॉम्पैक्ट होगी। तो वन अगर एसयूवी होती तो पहले सेवन आई होती और सेवन सबसे पहले स्पेस पे लिखा होता, लेकिन सेवन देखो किसी भी ऑप्शन में फर्स्ट स्पेस पे नहीं लिखा, मतलब वन वाली जो कार होगी वो कॉम्पैक्ट होगी, है ना। और एट सब में एक ही ऑप्शन में एक एक बार लिखा हुआ है, बी को अगर छोड़ दो तो वन की जगह तो एट ने ले ली होगी, ठीक है। तो आप बी ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हो यहाँ से।
ठीक, अब ए सी ओ डी में देखो एट वन पे ही लिखा हुआ है। अब टू थी, फोर जो गई थी, फोर देखो कॉम्पैक्ट थी, कॉम्पैक्ट थी मतलब फोर का स्पेस सेवन नहीं ले सकता, तो फोर की जगह वी लिखा होगा जो कि ए सी डी तीनों ऑप्शन में था। ठीक है, फिर फाइव सिक्स सेवन ही रहेगा क्योंकि बाकी तो कोई कार गई नहीं थी, है ना, तो सीक्वेंस में सेवन पहले आ ही नहीं सकता, तो five six six five seven ये कोई भी ऑप्शन नहीं होगा, फाइव सिक्स सेवन वाला होगा, ऑप्शन सी लगा दो, तो सेकंड का ऑप्शन सी। तो देखो अगर आप लॉजिकल सोचते ऑप्शन के थ्रू तो इस क्वेश्चन का आप विद इन वन मिनट या वन एंड हाफ मिनट में आप दे सकते थे आंसर। ठीक है, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। Next question number three, suppose sequence किसी एक बोल रहा है पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में सीक्वेंस क्या है, फोर फाइव सिक्स वी थ्री। अब ध्यान से देखना, थ्री के पहले चार स्लॉट दिख रहे हैं मुझे, चार से ज़्यादा भी हो सकते हैं, है ना, लेकिन अब थोड़ा सा मैं खुद ही दिमाग लगाता हूँ, बाद में अपन क्वेश्चन पढ़ेंगे। देखो थ्री के पहले इन्हें कार वन और टू ही आई होंगी और चार स्लॉट हैं, मतलब वन और टू जो है उनको एस यू वी होना पड़ेगा, तभी चार वैकेंट स्पेस आए होंगे, मतलब वन और टू दोनों एस यू वी होंगी तभी ये चार का फिलअप है यहाँ पे, है ना। इतना समझ में आ गया, मतलब यहाँ से मैं एक कंक्लूजन निकाल सकता हूँ, वन और टू तो एस यू वी होंगी ही होंगी। ठीक है, अब इन्होंने क्या पूछा, which of the following not necessarily true, not true. ठीक है, तो वन एस यू वी होगी, इस ऑप्शन को हटा दो, है ना। ठीक है, नॉट नेसेसरली ट्रू। ठीक है, फोर और फाइव की देखो, फोर फाइव सिक्स जो है, मान लेते हैं फोर एस यू वी होता तो फोर को मैं इधर दो स्लॉट देता, फिर फाइव सिक्स और वी नहीं आ पाता। सिमिलरली अगर फाइव एस यू वी होता, बाकी तो कॉम्पैक्ट होते, है ना, तो भी सिक्स और वी नहीं आ पाता। मतलब फोर फाइव सिक्स में कोई भी एस यू वी हो ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक ही अब वैकेंट दिख रहा है, मतलब फोर फाइव सिक्स कॉम्पैक्ट होंगे, तो फाइव कॉम्पैक्ट ये लिखा हुआ है, ये भी ट्रू है, फोर भी कॉम्पैक्ट है, सिक्स भी कॉम्पैक्ट है। अब थ्री के बारे में मैं नहीं बता सकता कि थ्री एस यू वी होगा कि कॉम्पैक्ट होगा। ठीक है, तो इन्होंने कहा था थ्री एस यू वी है, ये कुछ भी हो सकता है, तो नॉट नेसेसरली ट्रू था, ऑप्शन डी होगा, है ना, क्योंकि देखो ऑप्शन ए बी सी तो मैंने बोल ही दिया ट्रू होंगे, तो बचा क्या डी। डी एक है जो फॉल्स भी हो सकता है, और ए बी सी तो ट्रू है ही है। डी के बारे में आप क्लियर नहीं बता सकते थे और नॉट नेसेसरली ट्रू बोला था, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा डी। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अब हम करते हैं फोर्थ क्वेश्चन, ध्यान से देखना, है ना। ठीक है, suppose that car four is not the first car to leave, कार फोर सबसे पहले नहीं छोड़ रही है। The sequence of time between the arrival of seven and eight, seven और एट के बीच का एक सीक्वेंस दिया है, वी वैकेंट रख दो, सेवन थ्री सिक्स फाइव। ध्यान से सुनना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Then which of the following must be false, इसमें से फॉल्स बताना है, जो फॉल्स होगा ही होगा, मस्ट बी फॉल्स, है ना, ध्यान से देखना। अब कार एट को आना है, ठीक है, एक चीज ध्यान रखना, और इस पूरे उसमें कहीं भी ये नहीं लिखा कि कौन सी कॉम्पैक्ट थी कौन सी वो थी। अब देखो वी तो एक ही है, सेवन के लिए दो स्लॉट भी हो सकते हैं, ये तो एक ही स्लॉट रहेगा, यहाँ पे या तो दो स्लॉट होते फिर थ्री सिक्स फाइव, ध्यान से समझना, या सेवन अगर कॉम्पैक्ट होती तो एक ही स्लॉट में ये फिल हो जाएगी, फिर थ्री सिक्स फाइव, है ना। अब कार अगर मैं बात करूं थ्री के पहले जो दो स्लॉट हैं, कार वन और टू के ही आएंगी थ्री के पहले जब आई होती, तो वन और टू में एक ना एक को तो कॉम्पैक्ट होना ही पड़ता है ना, या तो दोनों कॉम्पैक्ट होती या एक कॉम्पैक्ट होती, चीज समझ में आ गई। तो कार टू जो है वो कॉम्पैक्ट भी हो सकती थी, एस यू वी भी हो सकती थी, है ना, तो कॉम्पैक्ट के भी चांस है, तो ए ऑप्शन नहीं हो सकता, मस्ट बी फॉल्स बोला है, ठीक है। फोर्थ का क्या बोल रहा है, मस्ट बी फॉल्स। सिमिलरली अब मैं कार फोर की बात करता हूँ, देखो कार फोर भी छोड़ चुकी है। अब ध्यान देना फाइव के पहले सिक्स लिखा हुआ है, ये थोड़ा सा दिमाग वाली चीज़ है, क्योंकि लॉजिकली तो फाइव के बाद आना चाहिए था सिक्स को, है ना, और या तो वो जो फर्स्ट वैकेंट यहाँ पे दिख रहा है सिक्स, अगर कॉम्पैक्ट होती तो सिक्स को यहाँ पे होना चाहिए था, है ना, वो बीच में आना नहीं चाहिए था। तो कार फोर वाला जो स्पेस होगा, है ना, वन और टू जो भी लीव की होंगी, है ना, तो सीक्वेंस को देखो फोर सबसे पहले लीव नहीं करेगा, तो या तो वन लीव करेगा फिर टू करेगा फिर फोर करेगा, या वन फोर लीव करेगा फोर करेगा फिर टू करेगा, टू फोर वन, ऐसा कुछ भी लीव होगा, ठीक है। इस टाइप के कोई भी केस बन सकते हैं, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे लिख दिया था car four is not the first car to leave, है ना। तो वन या टू में जिसने भी लीव किया होगा उसके बाद वन टू थ्री फोर फाइव तक तो आ ही गया होगा। सिक्स को आना था, लेकिन अगर एक ही कार ने सिर्फ तब तक लीव किया था, है ना, जो और हाँ वन या टू में जो भी कार वो होगी वो कॉम्पैक्ट होगी, है ना, तभी सिक्स शुरुआत में नहीं आया, क्योंकि अगर वो एस यू वी होती तो सिक्स को पहले पे लिख देते, ठीक है। फिर फोर ने लीव किया होगा, फोर के दो स्पेस होंगे तभी सिक्स आगे खिसका, नहीं तो सिक्स पहले पे ही आ जाता। ये बात समझ में आ गई होगी, मतलब सिक्स जो होगी वो एस यू वी होगी, और सी ऑप्शन में सिक्स कॉम्पैक्ट लिखा है, ये नहीं हो सकता, आंसर सी होगा। और फोर एस यू वी होगी, अभी बात हो गई, है ना, फॉल्स बताना टू भी सही। अब सेवन कॉम्पैक्ट या कुछ भी हो उससे फर्क नहीं पड़ता, कॉम्पैक्ट भी हो सकता है, एस यू वी हो सकता है, लेकिन हाँ कार सिक्स तो कॉम्पैक्ट नहीं होगा, कार सिक्स एस यू वी ही होगा।
है ना। तो ध्यान से वीडियो रिवाइंड करके दो तीन बार सुन लेना तो आपको समझ में आ जाएगा कि सिक्स तो हंड्रेड परसेंट एस यू वी ही होगी और फोर भी एस यू वी होगी, ठीक है, तभी वो फोर की जगह सिक्स आया है। क्लियर है? तो उम्मीद है आपको ये चारों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए ताकि सबकी हेल्प हो पाए, ठीक है। तो thanks for watching this video.